Hello dear kids, इस वीडियो में बच्चों हम lesson 1 number and numeration के बारे में पढ़ेंगे तो बच्चों हमने पिछली class में 1 से 100 तक की counting सीखी थी number सीखे थे और उनके numbers, number name सीखे थे तो अब हम यहाँ पर कुछ numbers दिये गए हैं जिनके हमें number name लिखने हैं जैसे यहाँ पर 25, 25 लिखा हुआ है तो यहाँ पर words में और यहाँ पर digits में लिखा हुआ है अब हम next spelling देखते हैं जैसे 4 है तो F-O-U-R 4 इसी तरह से 7 है तो 7 की हमें spelling लिखनी है इसी तरह से बाकी के digits की भी हम spelling लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों हमें यहाँ पर pattern complete करना है पैटन मतलब हमें एक system होता है एक series होती है जैसे 15 के में हमने plus 2 किया तो 17 17 में plus 2 किया तो 19 इसी pattern को हमें follow करना है तो यहाँ पर हम plus 2 करेंगे तो यहाँ पर 21 आ जाएगा और plus 2 करेंगे तो यहाँ पर 23 आ जाएगा इसी तरह से आगे का pattern हमें complete करना है इसके बाद next pattern में हम देख रहे हैं 22 digits add हो रही है तो इसके बाद जो number आएगा वो 34, 36 इस तरह से आएगा और next में हम देख रहे हैं एक एक number minus हो रहा है तो यहाँ पर क्या जाएगा 41, 40, 39 इस तरह से हमें पूरी series complete करनी है इसके बाद बच्चों कुछ और number दिये गए हैं जिनको हमें words में लिखना है जैसे कि 60 यहाँ पर 70 तो 7, S, E, V, E, N, T, Y, 70 इसी तरह से बागी के digits के भी हम number लिख सकते हैं जैसे यह है तो हम इसको लिख सकते हैं 53 इसी तरह से बागी के digits के भी spelling लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों हमें before and after number लिखने हैं कि before मतलब दिये हुए number के पहले कौन सा number आता है और बाद में कौन सा आता है जैसे 34 से पहले 33 और 34 के बाद 35 इसी तरह से 70 से पहले 69 और उसके बाद 71 तो इस तरह से हमें बाकी के numbers को complete करना है before और after number लिखने है इसके बाद बच्चों हमें जो बीच में number आता है in between जो number आता है जैसे 10 और 12 के बीच में कौन सा number आता है 11 तो हमें यहापर 11 लिखना है 14 and 16 के बीच में क्या आता है 15 तो हमें यहापर 15 लिखना है इसी तरह से 19, 20, 21 इसी तरह से बाकी की series complete करनी है इसके बाद बच्चों यहापर कुछ फिलिंदा blanks है जो हमें complete करने है जैसे कि the number before 23 is 23 से प after मतलब बाद में 39 के बाद क्या आता है 40 इसी तरह से बाकी के questions को भी हमें solve करना है इसके बाद बच्चों हमें यहापर हम सीखते है bigger and smaller numbers के बारे में bigger मतलब होता है जो number बड़ा होता है और smaller मतलब जो number छोटा है तो यहापर हम हर एक दो digit के number में देखते है कि कौन सा digit than 16 तो दो digit का जो number होता है वो हमेशा एक digit के number से बड़ा होता है यदि दोनो number two digit के हैं तो हमें क्या करना है 10s के place की जिसकी digit बड़ी होगी वो number बड़ा होगा जैसे यहापर 20 और 56 दो number दिये हुए है तो हम देख रहे है कि 10s की place पर यहापर 2 है और यहापर 5 है तो 5 बड़ है तो इसलिए यह वाला number बिगर हो गया 56 इसी तरह से यदि दोनो number digit के number में 10s की place पर same digit है तो हम फिर once की digit को compare करते हैं जैसे कि यहापर example है 48 और 42 यहापर 10s की place same है 4 4 है दोनों में तो अब हम once की place पर compare करेंगे जैसे 8 और 2 तो इसमें 8 बड़ा है तो 48 is bigger than 42 इस तरह से हमें हम यहापर कुछ example करते है exercise के हमें यहापर bigger number को circle करना है circle the bigger number तो अब हम यहापर देख रहे हैं हम 10s दोनो number 2 digits के हैं तो हम 10s की place के number को compare करेंगे जैसे हिहापर 1 है और यहापर 2 है तो 2 बड़ा है इसलिए हम ऐसे निशान लगाएंगे इसी तरह से 19 से 91 बड़ा है अब हमें smaller number को circle करना है smaller number कौन सा है जैसे हापर first option में 72 और 79 में 10s की digit same है और तो इसके बाद हम once की digit पे जाएंगे जो कि 2 और 9 है तो 72 2 smaller है 9 से इसलिए 72 छोटा number हो गया 79 से इसी तरह बाकी के questions को भी हम इसके solve कर सकते हैं इसके बाद बच्चों हमें circle the biggest number and put it tick on the smallest number जो सबसे बड़ा number है उसको circle करना है जैसे हम d वाला part करते हैं 58 85 और 8 तो हम यहाँ पर biggest number क्या हुआ 85 तो हमें इसको circle करना है और जो smallest number है जो की 8 है उसको tick करना है इसी तरह से next में biggest number 57 है और smallest number sorry biggest number 59 है और smallest number 52 है इस तरह से हमें इनको complete करना है इसके बाद बच्चों हमारा next है greater than और less than greater than में क्या होता है जो number बड़ा होता है उसको हम greater बोलते है और जो number छोटा होता है उसको smaller बोलते हैं जैसे 86 is bigger than 42, 86 बड़ा है 42 से या 86 is greater than 42 तो हम उसको क्या लिख सकते है 86 is greater than 42, इस तरह से हम इस निशान से शो करते हैं, इसको हम greater than का निशान बोलते हैं, और इसको हम smaller than का, less than का निशान बोलते हैं, तो जिस तरफ move खुला हुआ होता है, वो उस साइड हम बड़ा नमबर लिखते हैं, जैसे कि 96 bigger है, greater है तो 96 की तरफ open mouth रहेगा, और 59 greater है तो 59 की तरफ, अब हम इस से related कुछ exercise करते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमें mark करना है, जैसे first part में 58 बड़ा है या 72, तो हमने देगा 72 बड़ा है, तो इस तरफ open mouth रखेंगे, next में हमें 63 बड़ा है तो इस तरह mark करेंगे, इसी तरह B part में 68 बड़ा है तो इस तरफ निशान लगेगा, इ इसके बाद बच्चो हम next topic पढ़ेंगे, ascending and descending order, ascending मतलब होता है बच्चो increasing order में, small to big, और decreasing मतलब होता है, biggest to smallest, bigger to smaller, तो यहाँ पर कुछ number दिये गए हैं, जैसे उन्हें हमें ascending order में arrange करना है, ascending मतलब बढ़ते हुए क्रम में, तो जैसे कि आप देख रहे हैं सबसे पहले कौन सा number आएगा, यहाँ पर सबसे छोटा number कौन सा है, इसमें 75, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें सबसे first stage पर हमें 75, उसके बाद हमारा आएगा 85, उसके बाद हम लिखेंगे 85, उसके बाद आए आएगा 88, और उसके बाद 93, तो इस तरह से हमने smallest to biggest number लिखा, जिसको की हां ascending number बोलते हैं, इसी तरह से बच्चों हमें बाकी के parts को भी solve करना है, इसके बाद हम कुछ example descending order के करके देखते हैं, descending मतलब अप से down, बढ़े हुए से छोटे number तक हमें आना है, सबसे पहले हमें 73 सबसे बड़ा number है, तो सबसे पहले 73, उसके बाद 53, उसके बाद 43 और उसके बाद 33, तो इस तरह हम देख रहे हैं, सबसे पहले हमने सबसे बड़ा number लिखा और सबसे लास्ट में हमने सबसे चोटा number लिखा, तो इसको हम descending order बोलते हैं, बाकी के parts को आप इसी तरह से solve इसके बाद बच्चों हम forming numbers, numbers बनाना सीखते हैं, यदि हमारे पास देखो बच्चों यहाँ पर दो number है, 28 और 82, इनमें दोनों digits सेम है, 8 और 2, लेकिन दोनों number सेम नहीं है, क्योंकि उनका place अलग-अलग है, first number में 2 tens की place पर है और 8 ones की place पर, जबकि दूसरे number में, यानि 82 मे 8 tens की place पर है और 2 ones की place पर है, तो इसलिए 82 बड़ा हो गया 28 से, इसी तरह से 61 is greater than 16 and 93 is greater than 39, इसी तरह से बच्चों हमें बड़ा number बनाने के लिए हमें क्या करना है, दोनों digits में जो number बड़ा है, उसको tens की place पर रखना है, जैसे 4 और 7 दो digits हैं, इनसे हमें bigger number बनाना है, तो हम हम क्या बनाएंगे, जो बड़ा number है, यानि कि 7, उसको हम tens की place पर रखेंगे, और जो छोटा number है, जैकि 4 है, उसको हम once की place पर रखेंगे, इस तरह से हम bigger number बना सकते हैं, और अगर smaller number बनाना है, तो small digit को tens की place पर रखेंगे, और big digit को once की place पर रखेंगे, इसी तरह से हम दिय हुई डिजिट से bigger और smaller number बना सकते हैं अब बच्चों यदि हमारी एक ही digit दो बार आ रही है तो हमें bigger number या smaller number की जरद नहीं होगी क्योंकि दोनों number सेम ही होंगे तो इसलिए हमें 66 एक same number है bigger number और smaller number नहीं होगा अगर हमारी दोनों digits जो दी हुई है वो same है तो अगर हम उनकी place को interchange भी करेंगे तो हमें same number ही मिलेगा इस चीज़ को अब हम कुछ exercise की help से समझते हैं बच्चों यहां पर हमें कुछ bigger और smaller number बनाने हैं दी हुई digits से तो आप हम देख रहे हैं हमें bigger number कैसे मिलेगा big digit को हमें 10 की place पर रखना है और small digit को once की place पर तो number हो गया 64 अब इसका हम उल्टा करते हैं हमें smaller digit बनानी है तो small digit को 10 की place पर और big digit को once की place पर तो 64 is greater than 46 इसी तरह से next में bigger digit हो जाएगी 92 और smaller digit हो जाएगी 29 इसी तरह से बाकी के parts को भी आप solve कर सकते हैं इसके बाद बच्चों यहाँ पर हम next पढ़ते हैं place value place value क्या होता है जैसे कि दो number है 34 और 43 इसमें 2 digit है 3 and 4 दोनों अलग-अलग जगा पर है अलग-अलग place पर है इसलिए उनकी value अलग-अलग है तो अब यहाँ पर कुछ number दिये गए हैं जिनकी हमें place value लिखनी है जैसे कि 3 tens हैं यहाँ पर और 4 ones है तो number बन गया हमारा 34 तो इसको हम क्या से लिख सकते हैं 30 plus 4 that is 34 तो इसमें 3 tens की place पर है 34 में और 4 ones की place पर तो यह उसकी place value हो गई, 30 और place value में क्या हो गया, 3 की place value क्या हो गई, 30 क्योंकि वो tens की place पर है और 4 की place value क्या हो गई, 4 क्योंकि वो ones की place पर है, तो इस तरह से हम place value लिखते हैं इसके बाद हम कुछ और numbers की place value देखते हैं जैसे number है 43 तो 43 में बच्चो 40 plus 3 4 10s की place पर है और 3 1s की place पर तो हमारी 4 की place value क्या हो गई 40 and 3 की place value क्या हो गई 30 तो इस तरह से हम place values लिखते हैं अब इससे related कुछ exercise करते हैं जैसे बच्चों यहाँ पर the digit in the 10th place of 19 is क्या है यहाँ पर 19 में 10 की place पर क्या है number 1 और इसकी place value क्या है 10 इसी तरह से 19 digit in 1s place 1s की place पर 19 में क्या है 9 और इसकी place value क्या होगी 9 ही होगी इसी तरह से 27 में 1s की place पर क्या number है 7 और इसकी place value भी 7 होगी इसी तरह से हम बाकी के parts की भी place value लिख सकते हैं इसके बाद बच्चो ordinal and cardinals के बारे में पढ़ते हैं ordinal number से क्या होता है हमें position पता चलती है कि first number पर है second number पर है third number पर है तो इस तरह से हमें counting number की जो counting होती है उनका order पता चलता है order मतलब जैसे one को हम first, two को second, three को third, fourth, fifth, sixth, seventh इस तरह से बोलते हैं तो उसको हम कैसे लिखते हैं one के आगे st लिख देते हैं तो यह ordinal numbers हो गए two के आगे nd लिख देते हैं three के आगे rd लिख देते तो third हो जाता है जैसे अब यहाँ पर question है in the week Tuesday is the Tuesday कौन सा दिन है third day है तो हम क्या लिख सकते है t-h-i-r-d third day and Saturday is the seventh day of the week and the Sunday is the first day of the week इस तरह से हम ordinal numbers को लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों हम पढ़ते हैं यहाँ पर कुछ fruits दिये गए हैं जिसका हमें name लिखना है जो कि सबको पता है यह banana है apple है orange है strawberry है और grapes है अब यह banana B से start होता है apple A से orange O से और strawberry S से और grapes G से अब हमें now write the first letter of these words in alphabetical order alphabetical order मतलब जो ABCD में सबसे पहले आता है उसको हमें सबसे पहले लिखना है जैसे A आता है उसके बाद B आता है ABCDEFGHIJG तो G आ गया KLMNO और फिर S आता है तो इस तरह से हमें इन यह alphabetical order में लिखना है इसके बाद बच्चों हम even और odd numbers के बारे में पढ़ते हैं कि numbers which cannot be made into pairs जिनका हम 2-2 के जोड़े नहीं बना सकते 2-2 के pairs में नहीं बना सकते जैसे आप यहां देख रहे हैं 15 है तो 2-2-2 के हमने pairs बनाए लेकिन pairs के बाद last में हमारे 1 strawberry बच गया तो यह pair नहीं बना तो जिन number को हम pairs में नहीं divide कर सकते उनको हम odd number बोलते हैं जैसे कि 15 है इसी तरह से हम even number देखते हैं जिन number को हम pair में divide कर सकते हैं उनको हम even number बोलते हैं जैसे 8 8 क्या है इसमें 2-2 के हम 4 pair बना सकते हैं इसलिए यह एक even number है तो जो even numbers होते हैं वो digits कौन-कौन सी होती हैं जिनकी 1s की place पे 0, 2, 4, 6, 8 यह digits होती हैं वो हमारे even number होते हैं और जिन numbers में 1s की place पर 1, 3, 5, 7, 9 होता हैं उनको हम odd numbers बोलते हैं इसके बाद बच्चों यहां पर हम कुछ addition सीखते हैं जैसे 2 plus 3, 5 1 plus 8, 9 1 plus 9, 10 इसी तरह से बाकी के अनर्जिस को हम add कर सकते हैं इसके बाद addition of 10s 10s मतलब 10 plus 20 जैसे 1 10 का मतलब 10 और 2 10 का मतलब 20 तो number कितने बन गए? 3 10s तो number हमारा हो गया 30 इसी तरह से 6 10s plus 4 10s equal to 10 10s 10 10s मतलब 100 अब हम इससे related कुछ exercise करते हैं जैसे की 1 10 plus 1 10 कितने हो गए? 2 10s equal to 20 इसी तरह से 2 10s plus 2 10s कितने 10s हो गए? 4 10s equal to 40 10 plus 10 20 20 plus 20 40 50 plus 50 100 and 70 plus 30 100 इस तरह से हम इस exercise को complete करेंगे इसके बाद बच्चों हम 2 digits numbers के addition के बारे में चलते हैं जैसे की 52 plus 34 34 क्या होगा? जैसे पहले हम क्या करेंगे? 1s की digit को add करेंगे जैसे की 1s की digit पर इन में क्या है? 52 में 5 10s है और 2 1s है इसी तरह से 34 में 3 10s है और 4 1s है तो अब हमें सबसे पहले 1s की digit को add करना है तो 2 1s में हमने 4 1s add किया तो 6 1s हो गया इसी तरह से 5 10s में हमने 3 10s add किया तो 8 10s हो गया तो number क्या हो गया हमारा 86 इसी तरह से इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं पहले हमने 2 में 4 add किया तो 6 हो गया और 5 में 3 add किया तो 8 हो गया सबसे पहले 1s को add करना है जैसे हैं पर किया है और उसके बाद हमें 10s को add करना है इस तरह से हम 2 digits के addition करते हैं जैसे अब हम कुछ example देख लेते हैं हम 1s में add करेंगे 22 में 7 एड करेंगे तो 2 plus 7 9 और 2 इसी तरह से 0 plus 6 6 and 4 इसी तरह से हम बाखी के addition को भी कर सकते हैं यह horizontal addition है इसमें 2 plus 5 करेंगे 7 and 1 plus 2 करेंगे तो 3 तो number हो गया हमारा 37 इसी तरह से 3 plus 2 5 and 2 plus 2 4 इस तरह से हम 2 digits के addition करते हैं अब यहां पर कुछ word problems है बच्चो जैसे कि बस started with 32 children लेटर एक बस 32 बच्चों को लेकर चली और बाद में 27 और बच्चे उसके अंदर आ गए तो अब बस में कितने बच्चे हैं तो हम क्या करेंगे 32 में 27 एड करेंगे तो 2 plus 7 9 and 3 plus 2 5 तो 59 हमारा answer हो गया इसी तरह से बच्चों 24 क्रियोंस है रोहन के पास और उसकी sister के पास भी 24 क्रियोंस हैं तो दोनों के मिलाकर कितने क्रियोंस हैं तो हम यहां क्या करेंगे 24 plus 24 तो how many crayons will be there 8 and 4 48 crayons हो जाएंगे तो इस तरह से हम invert problems को solve करेंगे इससे related अब हम कुछ subtraction के question करते हैं बच्चों जैसे 8 minus 2 6 इसी तरह से 9 में से 8 subtract करेंगे तो 1 आएगा 7 minus 5 2 इसी तरह से 1 digit के हम subtraction कर सकते हैं अब हम 2 digits के subtraction करते हैं जैसे कि 30 minus 20 3 10 minus 2 10 that is 110 तो number हमारा हो गया 10 जैसे कि हम यहां पर देख रहे हैं 3 10 minus 1 10 2 10 तो number 20 इसी तरह से 5 10 minus 3 10 2 10 आंसर हमारा 20 इसी तरह से 20 minus 10 10 80 minus 10 70 अब हम 23 में से 23 subtract करेंगे 68 में से तो हम क्या करेंगे इसमें 6 10s और 8 1s हैं इसी 1s में से पहले 1 subtract करेंगे that is 5 and 6 minus 2 4 जैसे कि हमने addition में पहले 1s को plus किया था फिर 10s को इसी तरह से पहले 1s में से subtract करेंगे और फिर 10s में से तो यहां पर example देखते हैं 7 minus 4 3 and 1 as it is 8 minus 6 2 and that is 2 इस तरह से हम 2 digits के subtraction करते हैं यहां पर कुछ horizontal subtraction है जैसे 9 minus 6 3 and 2 इसके बाद इससे related कुछ word problem करते हैं जैसे एक 6 साल की बच्ची अबदुल 6 साल का है और उसके पापा की age 37 है तो अब वो अपने पापा से कितना चोटा है तो हम यहां पर क्या करेंगे 37 minus 6 that is 31 इसी तरह से Danish made 30 paper boats 10 boats were sunk 30 boat बनाई दानिश ने और 10 boat उसमें से डूब गई तो अब उसके पास कितनी boat बची that is 20 तो इस तरह से हम subtraction के questions करते हैं तो यह था बच्चो इस chapter के बारे में I hope आपको समझ में आया होगा Thank you